है कि 384 विधान सभा पिंडरा में जो है कांटे का मुकाबला चल रहा है कड़ी टककर पिरिया सरो समाजवादी पाटी की दे रहे हैं अब सभाजपाई पर ज्यादा ध्यान रखते हैं ठीक है अब जिसे आदो मुसलमान देख रहे हैं ज्यादा का प्रिया पर और जो हिंदू है सभाज पर दे रहे हैं मैं आई यूदि साइकार को चीर्ज करने वह अब रासन नहीं बाटो रासन तो हम लोग आप हमको नौकरी तो हम रासन खरीत लेंगे पांच किलो पांच किलो में पुरा परिवार नहीं चलता है वां जिया मोदी तो बहुत दिन से करकर के कुछ न मैं क्लाउन टेम्स के दर्सकों को बताना चाहता हूं कि छटमें चर्ण का मद्दान है और इस वक्त मैं हूं मचली सहर के पिंड्रा विधान सभा में जहां सोराजी देवी इंटर कालेज है यहां पर एक बूत बनाएगा जो आदर्स बूत के रूप में इससे दर्साय गया है मचली सहर लोकसभा सीट से कि यह सुरक्षि सीट है और इस सब्सक्राइब पहुंच चुके हैं सोराजी देवी इंटर कालेज में जहां आप देख सकते हैं रेट कार्पेट बिचाया गया है यह आदर्स बूत है और यहां मद्दाताओं के लिए बिश्यस्ट विधा की और यह और आप देख सकते हैं मुख्षद्वार पर मैलन सजायगी और सीप्ट बनाये गया है मंकि चुबिस के ल्ग सबस्मार को पर्व के रूप में मनाने के तैयारी है और आप देख सकते हैं अभी совсем का बनाया गया है आये मैं बोत के अंदर चलती हैं देखते हूं यहां पर क्या है नजारा कि अब बूत के अंदर प्रविश्च करते देखें यहां पर कूलर भी लगाया गया है और गर्मी को देखते हुए यहां मुकंबल इंतजाम किये गया है सुरक्षा के पड़ें इंतजाम किये गया है मद्दाताओं की बात की जा तो इका दुका मद्दाता नजर आ रहे हैं यहां भी आप देखें दो तीन ही मद्दाता नजर आ रहे हैं देख सकते हैं मद्दाता नजारत हैं लेकिन बाहर सुरक्षा के मुकंबन इतजाम है बूत के अंदर एक दू मद्दाता नजरा रहे हैं विकलांग लोगों के लिए दिखे एक चेयर की विवस्था भी की गई है इस दोपहर के समय लिहाजा मद्दाताओं के संख्या थोड़ी कम है यहां पे लोग अपने मद्दान का प्रयोग करके आ चुकी है बता दें की छटमे स्टेनल की मचली सहर लोगसभाद सीट वह सीट है जहां बीजेपी को पिछले लोगसभाद चुनाव में महज 181 ओटों से जीत मिली थी जौनपूर जिले की मचली सहर लोगसभाद सीट के अंतरकत पाच विधान सभाद सीटे आती हैं जिन में दो सुरक्षित हैं और तीन सामान हैं दोनों सुरक्षित सीटों पर सपा का कबजा है एक सामान सीट सू भासपा के कबजे में हैं लेकिन विधायक सपा के समर्थक वाले मचली सहर के 190 मद्दान किंद्रों पर 389 बूथों पर 3,73,708 मद्दाता मताधिकार का प्रयोग करेंगे इन में 1,99,664 पूरुष 1,74,444 महिलाएं विधान सभाद चित्र में 143 समयदन सील बूथों पर सुरक्षा के बिसिस ब्योस्था की गई है मैं क्लाउन टैम्स के दर्सकों के बताना चाहता हूँ कि 50 बूथों पर रेट कार्पेट बिछाए गया है जिस पर 50 मॉडल बूथ है उन्हीं बूथों में से यह सुराजी देवी इंटर कालेज का बूथ है वो अर्तमान में बीपी सरोज भाजपा के सांसद है और इस बार प इकराम जी हैं बताएंगे कि पिछले बार क्या रहा चुनावी सामत पर देखिए सबसे पहले मैं यह बताऊंगे मेरा नाम मुहम्मध एकराम है यह 384 विदान सवापिंडरा के ग्राम सवापिंडरा बजार की सुराजी देवी बाल का इंटर कालिज में मैं खड़ा हूँ जो है पिछली बार जो है समाजवादी पार्टी और बस्पा का जो है गड़बंदन था वहां जो है टी राम जो है ब्यस्पी के कंडिडेट 181 वोट से आ रहे थे भारती जनता पार्टी के बीपी सरहोज 181 वोट से जीते थे इससे में वर्तमान की सिती है कि 384 विदान सव पिंड्रा में जो है कांटे का मुकाबला चल रहा है कड़ी टकर पिरिया सरोज समाजवादी पार्टी की दे रहे हैं कहा नहीं सकता कि क्या होगा क्या पुश्चन चल ले किस मुद्दे प्रमद्दान हो रहा है यहां पर बहुत अच्छे चलना है लेकिन इसमें दूनों द अब सब भाजपाइज यहां ज्यादा ध्यान रखते हैं झाल ज्यादा अध। कशे पर बड़े साही outta मैं का क्या करने है मैं यहां आई हूँ मोधी सरकार को चीर्ज करने वोट देखने आई हूँ कि यहां पर कैसे वोट होता है तो आप देख सकते हैं कि मद्दाताओं में मोधी को ले करके छोटे-छोटे बच्चों में काफी उत्सा है वैसे तो यह मद्दान के बाद और जब मतगरना हुजाए तपते होगा कि जीत का सहरा किसके सर बढ़ेगा लेकिन इस बूत पर कांटे की टककर है पिंडरा विधान सभा में हम लोग और आगे बढ़ रहे हैं और आगले बूत पर देखते हैं कि वहां पर कैसा है नजारा वैसे तो यह दोपहर का समय है लगभग देड़ बज रहे ह हैं लेहाजा बूतों पर मद्दाताओं के संख्या थोड़ी कम है सुबह में ऐसा बताया गया कि काफी अच्छी भीड़गार थी मचली सहर के पिंडरा विधान सभा यह बनारस विधान सभा में आता है और लोग सभा के चुनाव में यह मचली सहर में आ गया है अब हम कि मद्दाताओं का कैसा यहां पर रुजान है और हम इनसे बात भी करेंगे कि किन मुद्दों पर यहां मद्दाता मत दे रहे हैं यहां काफी धूफ है लेकिन पीड़ की च्छाओं के नीचे कुछ लोग बैठी है आप लोग यहां क्या कर रही है अच्छा बिया लोग जी की मद्द कर पाती है जिनका लिष्ट में नाम है यह बियलों है जिन मद्दाताओं को कोई दिक्कत होती है उनकी शहात्या के लिए लोग सरकार को बैठाए गया है यहां भी देख सकते हैं प्रवेश द्वार पर लगभग 5-6 मद्दाता हैं यह दोपार के समय लिहाजा अच्छे संख्या मद्दान कर चुके हैं कि पूरी सूची लगाई गई है जिसमें क्रिपा सिंकर सरोज जो बहुजन समाज पार्टी से हैं प्रिया सरोज समाजवादी पार्टी से इंडिया गडवर्दन की प्रत्यासी हैं भोलानात बीपी सरोज इने करते हैं यह भारती जन्ता पार्टी के वर्तमान सांसद्धी हैं चुनावी मैदान में हैं इनके अलमा और भी कई सारे प्रत्यासी हैं जिनके यहां पर अभी कोई चर्चा नहीं है 12 प्रत्यासी चुनावी मैदान में हैं और आप क्रम से देख सकते हैं कि बात करते हैं प्रियंका राजबर से और जानते हैं कि किस मुद्दे पर आज मद्धान हुआ है हमारे लिए बहुत सा हाता किये हैं कौन किया है मुद्दा में को बदला किये और कि इसको हांथी को किया है ये सब को दें किसर में नहीं बता सकते हैं इसे जो मद्दान आप की हो जैसे प्रतीन्प्रत्यासिमाली मैदान में हैं तो मुद्दा क्या रहा वो खुद देखिएगा बदलाओ चाहती है कि मतलब जो है बस ठीक ठाक है निसर बदलाओ में क्या सिच्छा अच्छी मिले रोजगार मिले में तो यही मुद्दा है ना अब रासन नहीं बाटो रासन तो हम लोग आप हमको नौकरी तो हम रासन खरीद लेंगे पांच किलो प सब्सक्राइब हो यह हो जाएं कौन बाट अच्छा है अब हम अकेला बदलने से बदल जाएंगे तो और अच्छा है क्योंकि मोदी तो बहुत दिन से करकर के कुछ नहीं कि यह देंगे वो देंगे कुछ नहीं दिया आश्रम हमारा यह सभी बना नहीं आश्रम आज तक नहीं बनाए दस सल रहे नो कौन बनाएगा अब कौन बनाएगा एक पैसा हमारे बाबा को नहीं दिया तो आज तक क्लाउन टायम्स दिनों की खबरों को आगे भी देखने के लिए चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें बेल आइक अन को प्रेस जरू करें ल्तक्र